हलो दोस्तों नमस्का ससेका लादाब मैं हूँ आपका दोस प्रतीक शर्मा कॉमनमेन दोस्तों मेरे को फिस्टुला की सरद्री कराया हुए आज पूरे 23 दिन हो चुके हैं मैं भी रिकवरी मोड में हूँ और आप लोगों की दौाहों से चल ठीक हो जाओंगा दोस्तों सबसे पहले में एक इंपोर्टेंट अपडेट देना चाहूँगा डॉक्टर पंकरगर सर 17 सप्टेंबर से लेके 23 सप्टेंबर तक आउट ओफ इंडिया है तो अगर आप लोगों की सदरी हुई है और ड्रेसिंग का टाइम नस्दीक आ रहा है और अगर आपका 20 तरिक से बाद में तारिक आ रही है 15 दिन की तो आप 24 तरिक से आ जाईए 24, 25, 26 का प्लैन बना लीजिए क्योंकि सर नहीं रहेंगे तो वहाँ पे कोई भी आपको नहीं मिलेगा तो अगर आपको ड्रेसिंग करानी है तो इस अक्वाडिंग आप अपना अपना शेडियूल प्लान कर लीजिए उसे साब से टिकेट कर वा लीजिएगा आप भगवान के हाथ में छोड़ दीजिए जब तक जीवन में दुख लिखा है तो दुख भोगने पड़ेंगे उसके बाद सुखका जब टाइम आएगा जब सब सही हो जाएगा तो आप बार बार यह सब लोग स्ट्रेस मेरा इतना कॉंप्लिकेटिट कैसा मेरे संद में आप लोग छोटे-छोटे आपके सिंपल पिस्टोल फिर भी इतना घबरा जाते मैं भी तो खड़ा हूं आप देखे सारे दिन ओपरेशन के बाद वी वीडियो बनाई हर चीज़ की वीडियो बनाई हर चीज़ की वीडियो शेयर कर रहा हूं सारी चीज़े मुसीबते जो भी आती आप लोगों से शेयर करता हूं तो आप इतना घबराएं नहीं फ्रीकरंस होना है तो होगा कुछ नहीं कर सकते स्ट्रेस लेने से क्या होगा और दूसरी परिशान ही आजएगी अराम से खाओ प्यों रहो अपने आप सई हो जाओगे इतना लोड मतलों यह बीमारी अगरी कि हम बेडरेस पर रहते हैं चल फिर नहीं पाते हैं उसके बाद देखा है मैंने नेक्स डे वॉक के लिए बोला जाता है कॉली डोर के अंदर होस्पेडियों के अंदर सब वॉक करते हैं या जैसे कोई दूसर रूम के अंदर हमें पेशन्ट दिखता है तो हम क्या कि बात करना है कि आप सामने में से बात करता हैं आप करने से आपको अपको काम आजाएए पस है अपनाबर एक्षेंज कर सकते हैं आगे चलके आपको एक दूसरे की help मिल सकती है तो मेरा यही कहना है कि आप एक दूसरे की please बात करा करिए इसे आपको knowledge बढ़ेगी बहुत help मिलेगी अब मैं आपको मेरा किस्सा बताता हूं मेरी जब surgery हुई surgery होने के बाद मैं walk कर रहा था डिस्चार्ज हो रहे हैं बाट कर रहा था वोक के टांपर मैं सब से बात कर रहा है उसके बाद इस्चार्ज के टांपब निoda पर देखा मैं कप्डे उड़े पहलें चेंज कर लो जाने वाले थे लेकिन मेरी medicines आ गी थी पस मैं निखलने वाला था लेगन मैंने देखा सामने का रूम खुला हूँ और सामने एक पेशन्ट थे जिनका नाम है रोहिजी जो पटियाला से हैं तो वो लेटे वे थे तो मैंने मेरी वाइफ को बोला यह वही है जो कल्वा क्लिनिक पर मिले थे और MRI मेरे बात जिनकी MRI हु इसलिए मैं खड़ा ही था comfortably ऐसे कोई दिक्कत नहीं है तो मैं उनसे बात चीत कर रहा था मेरे बात करने से उनको बहुत ही अच्छा फील हुआ बहुत comfortable फील हुआ पहले वो थोड़े बहुत uncomfortable हो रहे थे तो आदमी जाता है बात करता है तो समझाता है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है सब ठीक हो जाएगा जैसे मुझे ठंड लगी तो मैंने उनको एड़्वाइस दीती हो सकता है ठंड लगे तो घबराना मत और ऐसे ऐसे होगा असे होगा सब समझा दिया जो experience आप पसना उससे शेयर कर दीजिए तो सामने वाले को बहुत अच्छा फील होता है तो मेरे यह कहना इस वीडियो के मात्यम से अगर आप देख रहे हैं तो आपसे यह रिक्वेस्ट है अगर आप होस्पेटल में तो प्लीज जा करके बात करिए सामने वाले पेशेंट को बहुत अच्छा लगेगा और आप आपस में नंबल ले लिजिए हो सकता है वो आपसे ज जान लो बाकी आए अकेले अकेले जाना है सबको पता है बस मेरा यही कहना है दोस्तों इस वीडियो में अब मिलेंगे नेक्स वीडियो में कल और होप आप सब ठीक होंगे एक मेरे पास कमेंट हा रहा था मेरे भाई का जो यहां जैपूर से है उन्होंने ऑपरेशन करा है जैपूर के अंदर एक पाइल्स क्लिनिक एंडिसर्स सेंटर करके है ऑस्पिटल का मैं पूरा नाम अभी आपको इसमें डाल देता हूं और वहां पे दो डॉक्टर हैं जो बहुत ही अच्छा वो भी फिस्टुला के उपर वर्क कर रहे हैं तो अगर आप राज्यस्तान से ह रहते हैं अगर आप बहुत ही अच्छे वो डॉक्टर्स हैं और इलाज कर रहे हैं जिनका नाम दिनेश शाह और अंचुल शाह है तो जो भाई है मैं उनका कमेंट भी डालता हूं यह देखिए उनने मेरे को कल भी कमेंट करा था कि प्लीज आप उन डॉक्टर्स का बताएं तो इन से इन्होंने इलाज करा है आप चाहे तो इनको कमेंट करके इनका नमबर लेके इन से बात कर सकते हैं ठीक है दोस्तों मेरा यही मोटिव है कि आप कहीं से भी ऑपरेशन करा है बस जलते जल ठीक हो जाएं मिलते हैं नेक्स वीडियो में टेक केर बाइबाए